पूल सचे दरबार की जै मातादी एक बार फिर से नवरात्र की शुब कामना है आपको मेरा नाम है जै 92.7 पिक एफिन से विद्थ मेरे कैमरामेन मेरे दोस राजवीर के साथ सब्सक्राइब के लिए और इन नवरात्रों में हम दोनों ने एक सुक तो बहुत अच्छा पाया कि हम लोग लगबख लगबख सारे मंदिरों पर पहुँचे हैं माता रानी के दर्शन के लिए भवन में दर्बार में और आज अरावली परवतों की शंकलाओं के बीच में फिर से हम पहुँचे हैं मेंदी खोला धाम जहां हम जा रहे हैं माता के दर्शन के लिए यहां का भी एक बहुत प्राचीन और खुबसूरत एतिहास रहा है जिसके जानेंगे और माता के दर्शन करेंगे तो पहडी पर मेरे साथ चलते जाइए जब माता दी बोलते हुए जब माता के दर्शन करेंगे मेंदी खुला माता के चड़नों में हिसमें और सारे भक्तकंड भी हमारे साथ हैं मौजूद हैं यहां पर हम चालने के मेंदी खुला माता के इतिहास के बारे में थोड़ा सा और मा की महीमा के बारे में तुछ बताएंगे आप जी शरी अजमेर की अरावली परत वाला में इस्तित महालक्षमी का इस्तान है ये करीब 700 वर्ष पुराना है इसके बारे में बता दे सबसे प्राचिन जो है प्रतिराच्छुवान की जो है उसके अंदर चंदर बढ़ाई बात का जो था उस किताब के अंदर इसका जिकर जो हिए जाए कर शेस और मेंदिकुख्वार के नाम से पुरी मेंधिकोर ऊसलिए पड़ा कि यहां पर महलगे पहस्ते होती है रोल्दीक य हो कि को विशेश म्तलम मार्त होती है रोल्दी को विशेश पंड़़नायगे जिसमें सभी में बक्तिया नामंतिर होते हैं जो जड़ी एक बार फिर से बोलेंगे जैकारा शेरा अलिका ओसाचे दर्वार की जैए जैए तो मेरी तो आज मेंदी खोला दाम की यातरा संपूर्ण हुई मेंदी खोला माता के दर्शन किये हमने यह जो बैष्णो देवी का दर्वार है उसके दर्शन किये और काली माता के दर्शन किये अब आपका इंतजार कि आप भी दर्शन करके आएं और मा का आशिरवाद लेकर के जाएं फिर किसी पड़ाओ पर फिर से मिलेंगे तब तक जैमातादी सुनते रहें का 92.7 Big FM और देखते रहें MT TV इंडिया Thank you so much, जैमातादी Thank you so much, जैमातादी जैमातादी